Hello students, आज हम class 5th की SST की book का chapter 4, let's discover places on earth के बारे में पढ़ेंगे, तो चलिए बच्चो शुरू करते हैं, और इस chapter में बच्चो हम पृत्वी पर जो भी places हैं, उनको कैसे पता लगाया जाए, उनकी location का कैसे पता लगाया जाए, इसके बारे में समझेंगे, so let's start. It was Anita's 10th birthday, she invited Arun to her house, but he does not know the way to her house, ये Anita का 10th birthday था, इसलिए Anita ने क्या कहते, Arun को invite किया अपने घर पर, लेकिन Arun अनीता के घर का रास्ता नहीं जानता था, तो अब Anita ने क्या किया देखे, अनीता drew a map showing clearly each curve and road from Arun to Anita's house, तो अनीता ने एक map बनाया, अपने घर से, अरुन के घर तक के लिए, और उसमें सारे road और curve यानि की mode भी उसके अंदर उसने बनायी, ठीक है, आप देखे, अरुन तो अनीता's father that Anita has made a very good map, she has shown that cross roads where two roads intersects and bank as well, I cannot lose my way, तो अरुन ने अनीता के फादर को बताया कि अनीता ने इतना अच्छा map बनाया था, उसमें उसने सारे cross roads दिखाए थे, bank दिखाए थे, और इस तरीके से मैं अपना रास्था खो ही नहीं सकता था, मतलब इतना अच्छे से उसने map को draw किया था, देखे, मैं आपको ये बता चौराहा भी कहते हैं, ठीक है students, चलिए आगे का पढ़ते हैं, अनीता's father said, it's just like this way that people locate places in a map and globe, taking out one big globe, he said, to find any place on the earth, we should know about two things, longitudinal lines and latitudinal lines, तब अनीता के पापा ने बताया कि इसी तरीके से हम प्रिथवी पर, या map में या globe में किसी भी place को locate करते हैं, जैसे और locate करने के लिए हमें क्या चाहिए होता है, उन्होंने एक map globe लेकर आए और उन्होंने बोला कि हमें earth पर किसी भी location का पता लगाने के लिए, जगे का पत इने imaginary lines हैं, यानि की कालपनिक हैं, ऐसी कोई lines प्रिथवी पर वैसे बनी हुई नहीं है, बस ये अंदाजा लगाने के लिए imaginary बनाई गई हैं, ठीक है, globe पर, these are imaginary lines, you can't see them, but which the help of these lines, we can locate any place on earth, तो इसमें बताया है कि आप इने प्रिथवी पर देख तो नहीं सकते, लेकिन इन लाइन की help से आप अर्थ के किसी भी प्लेस को easily locate कर सकते हो, पता लगा सकते हो, sailors even today take the help of these imaginary lines to find the way or to know where they are going, और वच्चों, sailors होते हैं, समुदरी यात्री, जो समुदर की यात्रा करते हैं, वो आज भी इन imaginary line की help से अपने रास्ते को ढूनते हैं कि वो किस ओर जा रहे हैं He showed the equator and imaginary line drawn around the middle of the earth that is exactly the same distance from the north pole and the south pole, देखिए बच्चों, जैसा कि आपने पिछले पार्थों में भी पढ़ा हैं, तो इसमें भी यही बताया है कि जो आर्थ में, आर्थ के विकुल बीचों बीच में एक line है, ये भी एक imaginary line है, जिसे equator line कहते हैं, जो north pole और south pole से बराबर दू उपर ये क्या है बच्चों, north pole है, और नीचे क्या है, south pole है, ठीक है, तो ये north pole है और ये south pole है नीचे वाला, तो इनका जो बीच का gap है, ये equal है, इक्वेटर line से, ठीक है, और ये हमारी equator line है, ठीक है बच्चों, अब देखिए, तो आगे क्या है इसमें, ये, the equator is 62,255 km long and looks as if the earth is wearing a belt, और जो एक्वेटर line है, बच्चों, वो 62,255 km लंबी है, और वो ऐसी दिखाई देती है, जैसे कि earth ने एक belt पहना हुआ है, जैसे कि आपको इस picture में निखाया हुआ है, इस तरीके से, ठीक है, मतलब ऐसा कुछ earth पर नहीं दिखाई देता है, आप ये मस्तोचना कि earth पर ऐसा belt लगा हुआ है, बस ये है कि बीचों बीच से एक imaginary line ड्रॉ की गई है, लोग पर देखिए, from here starts the story of locating places on earth, और यहीं से start हो जाता है, earth पर places को ढूणने की जो story है, कहानी है, वो start हो जाती है, अब देखिए, कैसे पता करते हैं, सबसे पहले हम latitudinal lines के बारे में पढ़ेंगे, देखिए, latitudinal lines are parallel, देखिए, latitudinal lines क्या होती है, वो parallel होती है, parallel का मतलब है, समानांतर lines, जिसमें क्या होता है, जो lines आपस में कभी भी नहीं मिलती है, यह कभी भी एक दूसरे को intersect नहीं करती है, देखिए, अगर एक सीधी line है, और यह इसके parallel ही ही चलती है, यह line जैसे अगर इनके बीच का gap माल लीजिए, 5 cm है, तो यह आगे तक जितना भी आगे यह जाएंगी, तो इनका gap जो है, वो same रहेगा, ठीक है, गैप रिमेन same, तो अब देखिए, अब आगे का पढ़ते हैं, from the equatorial line, there are many parallel lines surrounding the earth from west to east direction, और बच्चो इसने, जो equatorial line है, बीच वाली जो रेखा है equatorial line, उसी के parallel ही, और भी कई सारी lines है, जो west से east direction में जाती है, as they reach the pole, keep on becoming shorter, और यह जैसे-जैसे pole की तरफ बढ़ती है, यह धीरे-धीरे छोटी होती जाती है, जैसे देखिए, यहाँ जो equatorial line है, वो सबसे बड़ा जो इसका circle बन रहा है, वो सबसे बड़ा बनता है, फिर उसके बाद, जैसे-जैसे यह उपर की तरफ जा रही है, यह छोटी होती जा रही है, देखिए, आप देख पा रहे हैं, इनका जो circle जो बन रहा है, वो छोटा बनता जा रहा है, ठीक है, there are 89 lines both in northern and southern hemisphere, और इसमें दोनों ही तरफ, southern and northern hemisphere में, 89, 89, जो lines है, latitudinal lines बनी हुई है, these lines are parallel to one another, और यह सारी ही, एक दुसरे की parallel है, they never meet each other, और यह कभी भी नहीं मिलती है, these lines are also called parallel lines of latitudes, और इनने latitude की parallel lines भी कहा जाता है, अब आगे बढ़ते हैं, बच्चो, parallel lines of latitude move from 0 degree to 90 degree, और जो यह parallel lines है, यह 0 degree से 90 degree की तरफ बढ़ती हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, जहां पर equator line है, बच्चो, वो 0 degree पर है, और 75 degree आपको दिखाई दे रहा है, 75 degree north जो है, उसी के जस्ट उपर जो एक point है, मैं आपको बताती हूं, देखे, यह जो point है, बीचो बीच में, यह क्या है, 90 degree है, ठीक, इसी तरीके से नीचे भी, यहां पर आपको दिखाई नहीं दे रहा है, बट नीचे साइड में भी, south pole में जो है, वो भी 90 degree है, इधर यह 0 है, जो equator line है, यह 0 degree है, ज अब आगे का देखते हैं, बच्छो, the equator is 0 latitude, और equator जो line है, वो 0 degree latitude है, the latitude shows the distance from equator, और जो यह latitudinal lines है, वो equator से उनके बीच की जो दूरी है, उनका distance को दर्शाती है, to know which hemisphere is situated where, we have to keep in mind that the parallel lines of latitude are marked as N, north और S, south, इसमें N जो है, वो north के लिए है, और S जो है, south के लिए है, यह पता लगाने के लिए होता है, कि जो यह line है, वो किस hemisphere में है, तो अगर देखे, उपर N, N, N लिखा हुआ है, इसका मतलब यह northern hemisphere में है, और नीचे के जो lines है, उनमें S लिखा हुआ है, आप देख पा रहे हैं, तो यह southern hemisphere में है, तो यह southern hemisphere में है, ठीके बच्चो, बच्चो, the second important latitude line is called the topic of cancer, which is situated at 23 and a half degree latitude of northern hemisphere, अब देखे बच्चो, जो यह second line आपको दिखाई हुई है, topic of cancer है, आप पढ़ सकते हैं, इसको, देखे यह रही, यह 23 and a half degree north में है, topic of cancer, इसका नाम है, ठीके, अब आगे, the third important latitude line is the topic of capricorn, which is situated at 23 degree latitude of southern hemisphere, arctic line is situated at 66 degree latitude of northern hemisphere, and antarctic circle is at 66 and a half degree latitude in southern hemisphere, देखे आप यहां पर देखे, आप यह देखे, 66 degree and a half degree पर southern hemisphere में antarctic circle है, जो यह वाला circle है, इसे का आजाता है, और जो उपर है, 66 and a half degree, north में है, north hemisphere में है, तो वो arctic circle उपर है, यह antarctic है, उपर arctic है, ठीके बच्चो, तो यह five important latitudinal lines है, ठीके बच्चो, आब आगे का देखते हैं, अब देखे, यह हमने latitudinal lines के बारे में पढ़ा, अब हम longitudinal lines के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, तो देखे, बच्चो, now that we have understood the latitude lines, what are longitude lines, अब भी हमने latitude lines के बारे में समझा, तो longitude lines क्या है, इनके बारे में जानते हैं, अनीता asked her father who indicated on a globe semi circular lines moving from north pole to south pole, these are longitudinal lines, तो अनीता ने अपने फादर से पूछा कि longitudinal lines क्या होती हैं, तो उन्होंने globe में बताया, आप ये देख पा रहे हैं, जो north pole से south pole की तरफ जो lines जाती हैं, और ये circular lines होती हैं, इन्हें हम longitudinal lines कहते हैं, देखे, ये जो line है, ये north pole से south pole की और रहे हैं, वो भी circular form में इस तरीके से जा रहे हैं, ये एक circle बना रहे हैं, चीक है, तो ये क्या है, longitudinal lines हैं, चीक है, अब आगे, these, each line is called a meridian line, और हर line को इन में meridian line कहा जाता है, the line that passes through greenwich, a city in England is known as the prime meridian line, और जो बीचो बीच से बच्चों, जो zero degree से line गुजर रही है, ये England के greenwich city से गुजरती है, इसलिए इस line को क्या कहते है, जो एक दम straight line है, इसे हम prime meridian line कहते है, ठीक है, आप देखिए, it is situated on zero degree longitude, 180 lines in the west prime meridian are in western hemisphere, और देखे बच्चों, ये जो western hemisphere है, देखे एक minute, हाँ, ये देखे आप देख पा रहे हैं, जो ये western hemisphere है, इसमें 180 lines है, और ये eastern, जो east side का hemisphere है, आधा जो गोला है, hemisphere होता है बच्चों, अर्ध गोला, ठीक है, और hemisphere होता है, जो पूरा एक गोल होता है, और hemisphere उसे कहते हैं, जो आधा गोल होता है, ठीक है, इस तरी Okay? अब देख्ये थागए को पढ़ते हैं ये तो इन थाटे हैं और नेम्ड डबलू और इसमे भी चाह सी हे अगर बैस्ट रेश्ट हमिस्फेयर में दर नाम से लिखा जाता है और अगर इस्टण हमिस्फेयर में तो उनके आगए घ्राएइ समें रिकए हैं चलिए अम आगे पढ़ते हैं दा इस्टन साइड ऑफ प्राइम मेरीडियन विच इन इस्टन हमिस्टन हमिस्टन है और अलसो ऐस वनेटी लाइन नेम्ड ए फॉर एक्जामपल जबलपूर इन मध्य प्रदेश इस सिचुएटेट इटी टू और जबलपूर में मध्य प्रदेश के जबलपूर में एटी टू और आफ डिग्री की जो मेरीडियन लाइन है इस्ट साइड में उसे उसी से ही इंडिया का जो स्टैंडर्ड टाइम है वहीं से ही डिसाइड होता है ठीक है बच्चो जो की लगबग यहाँ पर पढ़ेगा आप यह देख पा रहे हैं प्राइम मेरीडियन लाइन के बाद 20, 40, 60 और 80 डिग्री है इस साइड में तो यहाँ पर यह इस साइड में इस से थोड़ा सा आगे यहाँ पर पढ़ेगा ठीक है अब आगे का पढ़ते हैं यहाँ पर आपको एक अक्टिविटी है आपको अपने घर से स्कूल तक के लिए एक मैप को ड्रॉ करना है अब आगे पढ़ते हैं बच्चो देखें इस से धिहान से देखिएगा और बच्चो जो प्राइम मैरीडियन लाइन है वो हर कंट्री के टाइम को डिसाइड करती है और इसे क्या कहा जाता है इंटरनेशनल डेट लाइन कहा जाता है जो 180 डिग्री लेटिटीट पर बनी हुई है जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे है यह जो दिखाई हुई है यह है इंटरनेशनल डेट लाइन और यह है प्राइम मैरी डेट लाइन जो कि इंग्लेंड के ग्रीन विच सिटी से होकर गुजरती है चलिए आगे कपड़ते हैं अपनी जो डेट है वो इंटरनेशनल डेट के डिस्टेंस जितना डिस्टेंस है उसी से ही तैक करते हैं उनी के अकॉर्डिंग मतलब चेंज करते हैं जितना इंटरनेशनल डेट लाइन और उनके कंट्री में जो उनकी जो लाइन है उससे इसको चेंज करते हैं ठीक है अब आगे हैं एक एक पॉल्स और बच्चों जो प्राइम मेरेडियन लाइन से और इंटरनेशनल डेट लाइन दोनों ही पोल्स पर मिल जाती हैं जैसा कि आपने पीछे पेज में देखा है तो वहां पर यह लाइन्स मिलती हैं आपस में यह देख रहे हैं यह देखे यह प्राइम मेरेडिय और यह 180 डिग्री यहां पर अभी दिखाई नहीं देगा आपको बट वो घूम करके इस तरीके से यहां पोल पर इस तरीके से दोनों ही मिल जाती हैं ठीक है और जो लेटिटूडनल लाइन सोती है वच्छो वो आपस में नहीं मिलती है तो इनका यह डिफ्रेंस भी है ठीक है अब आगे का पढ़ते हैं देखिए दप्राइम मेरीडियन लाइन और यह पूरा एक राउन लेती है और इस लाइन से ही जो प्राइम मेरीडियन लाइन है उसी से ही इस्टन और वेस्टन हमिस्वेर बनते हैं जैसा कि मैंने अभी पहले आपको बताया था अब देखिए ड आर्थ पर प्लेसिस की खोज कैसे की गई देखते हैं कैसे करते हैं तो डेटर्माइन दे करेक्ट सिच्वेशन अफ़ प्लेस इस इंपोर्टन तो नो वेर लॉंगिटूड और लेटिटूड लाइन मीट और क्रॉस इच अदर ऑन दे ग्लोब बच्चों किसी भी जगे को पता लगाने के लिए लोकेट करने के लिए हमें उसकी लॉंगिटूड और लेटिटूड लाइन का पता होना चाहिए जहां पर वो आपस में क्रॉस करती है उसी से हमें पता चलता है ठीके देखिए और जब लॉंगिटूड और लेटिटूड लाइन के जो बव होता है जाल होता है उसे हम ग्रिड कहते हैं और अग्जामपल आर डैली सिचुएटेड वेर 77 डिग्री इस्ट लॉंगिटूड और 29 डिग्री नॉर्थ लेटिटूड कट इच अदर देखिए यहां पर क्या मैं आपको यह वाला दिखा देती हूं इसमें मैप में दिखाया हुआ है यह देखिए बच्चो यहां पर लॉंगिटूड और लेटिटूड न दोनों ही लाइन्स बनी हुई है होरिजन्टल और वर्टिकली तो देखिए आप इसमें इस साइड मे जो यह वाला है तो सब्सक्राइव न में न यहां थे लुटा वगला है है लेटिटूड न लाइन लाइन्स हैं हुए इंक लिए वी मेंने लिखना भी तकि आप एसली समझ सकें देखिए यहां पर क्या है बच्को तो सो आप देख पाएंगे यह λंळन है है यह अन् जो यह लाइने है यह इस्टर्न हेमिस्फेयर में आ रही है इस साइड की लाइन जैसा कि मैंने आपको भी बढ़ाया था तो यह देखे यह प्राइम मेरिडियन लाइन है जो जीरो डिग्री पर है यह लाइन लाइन है और जो इस तरीके से है यह जीरो डिग्री पर है यह वा दिग्री नौर्थ से थोड़ा सा नीचे है तो यह कहां पर आजाएगा 29 डिग्री नौर्थ ठीक है और इस तरफ से जब आप देखेंगे तो यहां पर मैंने लिखा है 15, 30, 45, 60 डिग्री और 75 डिग्री तो यहां से 75 है बट यह थोड़ा सा आगे है हमारा डैली तो यह 77 डिग साउट रहे है और इस साइड की जो भी लाइन से होगी यह वैस्टर हमस्फेयर में गिनी जाएंगे तो इस तरीके से डैली को हमने फांड आट किया है तो इसी तरीके से मैप पर किसी भी प्लेश को लोकेट किया जा सकता है और इससे बहुत ही जगे को पता लगाना तो आप देखिए अगला देखते हैं इसी में ही यहाँ पर when you see the world map you will find India approximately between 67 degree east and 98 degree west longitude how big is our country तो अगर आप world map में देखेंगे तब आप देखेंगे हमारी इंडिया जो है 67 degree east और 98 degree west longitude में है और हमारी country बहुत बड़ी है इस तरीके से अभी मैं आपको map में दिखाऊंगी do you know that our country is situated 8 degree 4 minutes and 37 degree 6 minutes north latitude अब देखें मैं आपको इसको दिखा देती हूँ जैसा कि आप इसमें देख पा रहे हैं यहाँ पर बच्चो इसका मतलब यह होता है कि जैसे देखें यह equator line है ठीक है और हमारी country क्या है इन दो lines में आ रही है ठीक है यहां से लिखें यहां पर आ रही है ठीक है तो यह में 8 degree of 4 minutes जो इस तरीके से लिखा हुआ है ठीक है और अगला है इसमे 37 degree लेक मिनट 37 degree 6 minutes ठीक है 37 degree और 6 minutes है ठीक है इस तरीके से इसका पता लगाया गया है जो इसका दूरी है equator line से when you see the world map you will find India approximately between 67 degree east and 98 degree west longitude how big is our country हमारी country देखें कितनी बड़ी है इससे पता लगता है do you know that our country is situated between 8 degree 4 minutes and 37 degree 6 minutes north latitude it is only by longitude and latitude line that we know India is situated in eastern and northern hemisphere देखें बच्छों मैं आपको इसको दिखा देती हूं कि हमारी जो country है एक मिनट यह देखें आप इसमें देखें यह है equator line ठीक है और हमारी country कहां तक आ रही है यह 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 देखें जब आप इससे देखेंगे तो equator line से हमारी country यहां इस जो इसका नीचे बॉटम है तो वहां पर 8 डिग्री 4 मिनट्स की दूरी पर है यह और यहां पर यह 37 डिग्री 6 मिनट्स की दूरी पर है ठीके तो इसको हम एक्क्वेटर से ही से काउंट किया जाता है और नौर्थ एटिटूड में यह ठीके जैसा कि आपने पीछे पढ़ा ठीके तो अब देखिए और क्या कहते और इंडिया की जो दूरी है वह मैं आभी आपको व्ल्ड मैप में दिखाऊंगी अब आगे का पढ़ते हैं बच्छो दे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पासिस थ्रो दे सेंटर ऑफ इंडिया और बच्छो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर ज पासिए और इंडिया और पहले जब लॉगिटूडनल लाइंस के पारे में नहीं जानते थे जो समुद्री आतरी थे तो वे लोग लाइंस के सारे ही अपनी देस्टिनेशन पर जाया करते थे map showing longitudinal lines were created only 400 years ago और ये सिर्फ 400 साल पहले ही longitudinal lines को create किया गया है अब देखे some interesting facts related to our earth देखे interesting facts जानते हैं the earth takes 365 days 5 hours 48 minutes and 46 seconds to complete one revolution around the sun मतलब sun का एक चक्कर लगाने में अर्थ 365 दिन 5 घंटे और 48 minutes 46 seconds का time लेती है एक पूरे revolution को complete करने में next है each day is of 23 hours 56 minutes and 41 seconds चीक है बच्चो one degree of the latitude line is about 172 km यानि की जो latitude line का एक degree है वो लगभग 172 km के बराबर है earth is the third planet of the solar system two-third of it is water और अर्थ जो है solar system का तीसरा planet है तीसरा ग्रह है और इसका two-third part जो है water से covered है two-third part इसमें water है the arctic reason above the arctic line line is called एक मिनट is called land of midnight sun और जो arctic circle है वो arctic reason के बिलकुल उपर है और इसलिए इसे midnight sun भी की जमीन भी कहा जाता है क्योंकि इसमें बिलकुल आधी रात में सूरच दिखाई देता है because the sun never sets in summer और यहाँ पर summers में भी सूरच कभी भी नहीं डूटता है the earth is tilted on its axis and revolves around the sun और earth जो है वो अपनी axis पर tilted है जुकी हुई है यह मैंने आपको पिछले chapters में भी पढ़ाया है जैसे जो earth है उसकी जो axis है वो इस तरीके से है ठीक है यह north है और यह south इस तरीके से मैंने आपको पढ़ाया भी है the earth still is towards the sun in north hemisphere northern hemisphere for six months और earth जो है वो sun की तरफ 6 महीने जुकी रहती है और 6 महीने जो अगले 6 महीने है उसमें वो southern hemisphere की तरफ जुकी रहती है ठीक है बच्चो क्योंकि वो रिवाल्व होती रहती है ना इसलिए देखे बच्चो यह world map है जिसमें आप इंडिया की location देख सकते हैं इसमें आपको latitudinal और longitudinal दोनों ही lines दी हुई है latitudinal lines यह हैं और जो यह खड़ी हुई lines वर्टिकल पोजिशन में वह सारी ही longitudinal lines है तो देखे सबसे पहले हां पर देखे जीरो डिग्री जो है वह प्राइम मेरीडियन लाइन है और हमारा इंडिया जो है वह 60 डिग्री इस्ट और 90 डिग्री इस्ट से थोड़ा सा जादा इन दोनों मेरी 60 डिग्री इस्ट में देखे तो इससे 7 डिग्री यह जादा है तो इसलिए 67 डिग्री इस्ट है ठीक है और 90 से भी थोड़ा सा जादा है तो 98 डिग्री इस्ट ठीक है यह इसकी location है इस तरीके से इसे easily find out किया जा सकता है ठीक है बच्चों तो आप यह समझ गए हुए आशा सकती हूं तो आगे का देख लेते हैं question answers इसके तो पहला question है state five differences between latitude lines and longitude lines इसमें latitude and longitude lines का difference पताना है आपको तो देखे latitude lines जो है इस side दी हुए है और longitude lines है एके latitude implies the geographic coordinates that determines the distance of a point north south of the equator जो latitude lines होती है वो north or south में है ठीक है equator के north or southern hemisphere में है और longitudinal lines जो है वो east or west direction में east or west hemisphere में है ठीक है और जो zero degree पर है वो है prime meridian और इसमें latitude lines में जो zero degree पर लाइन है वो है equator equator के north और south में है latitude lines और prime meridian के east और west में है longitude lines अब आगे latitude lines में it is known as parallels जो latitude lines है वो दोनों ही parallel है और longitude lines it is known as meridian इन्हें meridian lines कहते है latitude में the length of the lines are different तो length है इनकी वो अलग अलग है जैसे जैसे ये poles की तरफ बढ़ती है है ये छोटी होती चली जाती है इनका जो सरकल है वो छोटा होता जाता है the length of lines are the same लेकिन जो longitude lines है वो सारी ही same रहते हैं same length है उनकी अब देखिए it classifies heat zones और जो latitude lines है वो हीट जोन को भी classify करती है जितना जितना यह पोल्स की तरफ बढ़ती है उतनी हीट कम होती जाती है और जितना equator की तरफ उतनी हीट बढ़ती जाती है अब यह देखे लांगिट्यूड में it classifies time zones और जो यह लांगिट्यूड लाइन से टाइम का पता चल 360 longitude lines and longitude lines कितनी है 360 next question what is a grid grid क्या होता है the bab of latitude and longitude lines is called grid जो latitude and longitude lines का जो बैब है जाल है उने ही grid कहा जाता है ठीक है अगला question है answer the following question page number 23 प्राइम मेरीडियन लाइन क्या है? प्राइम मेरीडियन लाइन क्या है? इंटरनेशनल डेट लाइन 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 क्या है? 3rd है there are in total 360 longitude lines 4th है the latitude line at 0 degree is called equator 5th है prime meridian line passes through greenwich city 6th है there is neither east nor west written on 0 degree longitude line अब अगला है one degree of latitude line is approximately equal to 172 km एक डिग्री latitude line कितनी है लगबग 172 km के बराबर है 8th है earth is third planet of the solar system it's two third part covered with water earth क्या है तीसरा ग्रे है solar system का और इसका दो तिहाई हिस्सा जो है वो पानी से cover है read the following sentences and mark right or wrong in the given यहाँ पर क्या है आपको right wrong का निस्टान लगाना है longitude and latitude are imaginary line yes यह imaginary lines है real में ऐसा कुछ earth पर lines नहीं बनी हुई है next है latitude lines on moving towards pole and become bigger जो latitude lines है वो जैसे जैसे poles की तरफ बढ़ती है वो बड़ी होती जाती है नहीं वो shorter होती जाती है छोटी होती जाती है तो यहाँ पर cross आएगा cancer or tropic of cancer is an important longitudinal line नहीं बच्चो क्योंकि यह latitudinal line है ना कि longitudinal ठीक है इसलिए cross आएगा wrong है यह arctic line is situated at 66 and a half degree in the northern hemisphere यह यह सही है फिफ्ट है इच longitude line is called median line येस नेक्स बच्चों यह लास्ट वाल आपको cut कर देना है कि इसमें question ठीक से नहीं दिया हुआ है ठीक है अब यह question मैं आपको परा चुकी हूँ फिफ्ट है write the name of latitude lines in the following picture आपको यहाँ पर latitude lines भरनी है देखे 90 degree north पर है यह है north pole है ठीक है और last में यहाँ 90 degree s जो लिखा है वो south pole है तो यहाँ पर 5 जो lines है वो आपको fill करनी है 66 and a half degree north Arctic circle ठीक है 23 and a half degree north topic of cancer 0 degree equator ठीक है 23 and a half degree south में जो है जो southern hemisphere में है वो है ट्रोपिक ओफ केप्रिकॉन और 66 degree and a half degree जो है वो क्या है Antarctic circle ठीक है इस तरीके से आप इसे कर लेंगे और यह last question आपको खुद करना है write the name of countries situated between two northern latitude and two southern latitude जो क्या कहते ऐसी countries के नाम लिखने है जो दो northern latitude और दो southern latitude में स्थेत है ओके बिच्चो थैंक यू